Welcome दोस्तों, कैसे हो आप सब। goodmorning bengal चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं इस छोटी सी इंट्रो के बाद। दोस्तों आप सभी ने एंड्रॉयड फ़ोन तो जरूर यूज़ करते होंगे और उस फ़ोन में chrome browser जरूर रहता है। और आप सभी ने कभी ना कभी एंड्रॉयड फ़ोन से chrome browser में गंदे गंदे वेबसाइट की notification आते हैं वो फेस करते होंगे, लेकिन आप सभी ने कोशिश किए होंगे इन गंदे गंदे notifications को मोबाइल में आने से रोका जाए या बंद किया जाए। आज इस वीडियो में बात करूंगा कैसे गंदे notifications को मोबाइल में आने से रोका जाए या बंद किया जाए। तो चलिए सेटिंग्स में, तो दोस्तों मोबाइल की सेटिंग पर आने के बाद आपको इजीली यहाँ से शो हो जाएंगे स्टेटस बार एंड notification. तो आपके मोबाइल में यहाँ से notification सेटिंग्स ओपन कर लीजिए और यहाँ से chrome browser आप देखिए या कहाँ पर है। तो chrome browser यह इस मोबाइल पे नहीं है, आपकी मोबाइल पे शायद होंगे, लेकिन मेरे chrome browser अभी तक अपडेट नहीं किए होंगे इसलिए नहीं होंगे। तो यहाँ पर आपको chrome browser पे जाना होगा और अलाउ notification को बंद कर देना होगा। एक और काम आप कर सकते हो, यहाँ से बैक आने के बाद आपको बताऊंगा मोबाइल में, उम, आपको एक और बार अपनी, अ, chrome browser की सेटिंग्स ओपन करने के लिए chrome browser पर क्लिक करना होगा। chrome browser पर क्लिक करते ही ऊपर राइट साइड में थ्री डॉट आपको दिख रहा होगा। तो दोस्तों मोबाइल की chrome browser ओपन करने के बाद यहाँ से आपको ऊपर साइड पे राइट साइड पे थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स दिख रहा होगा। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेना है। यहाँ से ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते वक्त आपको यहाँ से एक सेटिंग जाएगा, साइट सेटिंग्स, यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। तो क्लिक करने के बाद आपको ऊपर में शो हो जाएगा ऑल साइड, यहाँ से ही सब कुछ होता है। तो यहाँ में सब खेल होता है। तो चाहिए यहाँ से आपकी जिन वेबसाइट पर, अ, इस गंदे गंदे notification आ जाते हैं, यहाँ से आपको रीसेट कर लेना है एक बार। तो सारी वेबसाइट को यहाँ से रीसेट एंड क्लियर कर लेंगे तो आपकी ये समस्या दूर हो जाएंगी दोस्तों। तो मेरे सलाह कि आपके सभी वेबसाइट्स को यहाँ से रीसेट एंड क्लियर कर लेना है और अभी आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद notifications को, अ, अलाउ पर क्लिक करना है। यहाँ पर भी आपको कुछ वेबसाइट शो होंगे, यहाँ क-, यहाँ पर भी आपको उस अलाउ को ब्लॉक करना है। तो जिन जिन वेबसाइट को आपने अभी तक अलाउ किए होंगे उन वेबसाइट से ही आपको शायद एसएमएस शो होता है। तो इसलिए दोस्तों उन गंदे गंदे notifications आते हैं। तो हर किसी को हर साइड से आपको यहाँ से, अ, अलाउ को बंद करना होगा और आपको chrome browser एक और बार लास्ट टाइम के लिए आपकी यहाँ से, अ, जहाँ पर भी आपका chrome browser है यहाँ से आपका chrome browser डेटा क्लियर कर लेना है दोस्तों। तो चले जाइए आपकी मोबाइल के सेटिंग पर, यहाँ से आपकी ऐप्स वगैरह की सेटिंग एप्लीकेशन ओपन कर लीजिए। यहाँ से आपको जहाँ से chrome browser दिख जाए, chrome browser को एक बार बार आपको डेटा क्लियर कर लेना है दोस्तों। तो दोस्तों chrome browser की डेटा क्लियर कर लेने के बाद आपको मोबाइल एक बार ऑफ और फिर कुछ देर के बाद ऑन करना है। उसके बाद आपकी मोबाइल में और कभी भी इस तरह का गंदे नोटिफिकेशंस नहीं आएंगे दोस्तों। इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही। तो ऐसे वीडियो आगे और देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को एक बार लाइक और शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू.